नमस्कार दोस्तों, अगर आप tata group की कंपनी tata Power के शेयर में पैसा लगाए हैं या फिर लगाने की सोच रहे हैं तो आपके लिए बड़ी खबर आई है। अब कंपनी पड़ोसी देश में भी रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर में एंट्री मिली है। अब देखना होगा कि इसका असर शेयर पे कैसा पड़ने वाला है। Tata power share news. दोस्तों, tata group की कंपनी Tata Power की subsidiary company Tata power renewable energy limited ने नेपाली कंपनी डूगर पावर के साथ डील किया है। इस डील के जरिए Tata Power नेपाल में रिन्यूएबल एनर्जी सेक्टर को बढ़ावा देना चाहती है। कंपनी ने इस जानकारी को stock market को बताते हुए कहा कि यह रिन्यूएबल सेक्टर में स्ट्रेटेजिक शुरुआत है। इसी के साथ Tata Power रिन्यूएबल एनर्जी के सीईओ ने कहा कि नेपाली कंपनी डूगर पावर के साथ हुई डील नेपाल के रिन्यूएबल सेक्टर में एक नई पहचान देने वाली है। ये डील ऑन और ऑफ ग्रिड एनर्जी सॉल्यूशन की रेंज, प्रोडक्शन और एनर्जी सस्टेनेबिलिटी को बढ़ाएगी। वैसे आज तो शेयर में दो प्रतिशत की गिरावट आई है, अब कल देखना बाकी रहता है कि शेयर में तेजी या कमी आएगी। आज यानी कि गुरुवार को Tata Power लिमिटेड का शेयर दो प्रतिशत की कमी के साथ दो सौ छप्पन दशमलव छह पाँच रुपये पे बंद हुआ और इस दौरान शेयर का हाई प्राइस दो सौ बासठ रुपये और लो प्राइस दो सौ छप्पन रुपये और पाँच पैसे रहा है। वहीं पे शेयर ने बीते एक साल में ग्यारह प्रतिशत का रिटर्न दिया है और बावन सप्ताह में शेयर का उच्चतम स्तर दो सौ छिहत्तर रुपये और पचास पैसे और न्यूनतम स्तर एक सौ बयासी रुपये और पैंतीस पैसे रहा है। डिस्क्लेमर, Equity News का विजन भारत में वित्तीय साक्षरता को बढ़ावा देना है। हम जो सामग्री पोस्ट करते हैं वह विशुद्ध रूप से शिक्षा और मनोरंजन के उद्देश्य से है। हम सेबी पंजीकृत वित्तीय सलाहकार नहीं हैं, इसलिए हम कोई निवेश या वित्तीय सलाहकार सेवाएं प्रदान नहीं करते हैं। आप अपने पैसे और अपने फैसलों के लिए पूरी तरह जिम्मेदार होंगे। कृपया अपने वित्तीय निवेश के लिए किसी सेबी पंजीकृत वित्तीय सलाहकार से परामर्श लें।